Hello everyone, my name is Chandan Singh and I'm your English trainer. Well guys, ये सेकंड EDITORIAL है THE HINDU का 13 MARCH 2019। देखते हैं किस बारे में है गाइज। Final showdown. Final showdown का क्या मतलब है? अगर शोडाउन की बात करें, इसका मतलब होता है कि एक, एक मुठभेड़ है, एक निर्णायक मुकाबला है, तो उसके बारे में बात कही जा रही है कि फाइनल शोडाउन है। क्या है वो? The IS is facing defeat. पहले तो यही समझ लेते हैं, प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस है ये, कि जो आईएस है, जो इस्लामिक स्टेट है, वो डिफीट, वो हार को फेस कर रही है, हार का मुंह देखना पड़ रहा है उसे। But the search for a political solution in Syria should continue. लेकिन, बट लेकिन search for political solution, political solution की जो तलाश है सीरिया में, इन सीरिया, शुड कंटिन्यू, वो कंटिन्यू होना चाहिए। शुड लगा है, ये मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब है, मतलब कोई भी काम होना चाहिए उसके लिए होता है। तो यहाँ तक क्लियर है कि बात हो रही है कि जो इस्लामिक स्टेट है वो डिफीट फेस कर रही है। आगे देखते हैं, द इस्लामिक स्टेट, देखिए यहाँ पर कॉमा है, which at its peak controlled territories straddling the Iraq Syria border of the size of Great, Great Britain, फिर यहाँ कॉमा है, is now fighting for half a square kilometer in eastern Syria. यहाँ फुल स्टॉप है। अब जो बिगनर्स होते हैं वो बड़ी मुश्किल में फंस जाते हैं कि यहाँ से लेके यहाँ तक समझे कैसे। इस कॉमा की मदद लीजिए। देखिए द इस्लामिक स्टेट, ये आपका सब्जेक्ट हो गया, और इसका वर्ब कहाँ पर है? ये इज, इज देख रहे हैं। तो जब ये सब्जेक्ट है, ये वर्ब है, तो फिर ये क्या है? तो ये बस इसकी तारीफ कर रहा है, इसके बारे में कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन दे रहा है। ये जो विच है ये रिलेटिव प्रोनाउन है, और रिलेटिव प्रोनाउन जो है वो अपने इस बगल वाले को, जो एंटीसीडेंट है, उसके बारे में कुछ बताता है। और जब इससे पूरा एक सेंटेंस शुरू होता है तो इसे हम क्लॉज कहते हैं, और चूंकि ये एडजेक्टिव का काम करता है तो इसलिए हम इसको एडजेक्टिव क्लॉज कहते हैं। एडजेक्टिव का काम क्यों करता है? क्योंकि वो बगल वाले के बारे में कुछ बताता है, तो इसलिए एडजेक्टिव क्लॉज है ये। तो the Islamic State which at its peak, जो कि जब अपने पीक पर था, विच एट इट्स पीक, जो अपने उस चरम सीमा पर था, कंट्रोल्ड टेरिटरीज, उसने उस टेरिटरीज को कंट्रोल किया, उस क्षेत्रों को कंट्रोल किया, straddling the Iraq Syria border. Straddle का अगर वैसे मतलब देखें तो होता है दोनों ओर टांगे फैलाकर बैठना या खड़े रहना, यानी कि दोनों तरफ आपने यूज, मतलब अपने पैरों को रखा है, यानी कि अपनी पहुंच दोनों तरफ रखी, ये बात कही जा रही है। तो उसने कंट्रोल जो किया था क्षेत्रों को, वो दोनों तरफ था, इराक और सीरिया बॉर्डर पर उसके कंट्रोल थे, of the size of great, Great Britain. तो इतने बड़े एरिया को उसने कैप्चर कर रखा था जैसे कि ग्रेट ब्रिटेन हो।
इज़ नाउ, और अब क्या हुआ, नाउ फाइटिंग फॉर, अब वो लड़ रहा है for half a square kilometre in eastern Syria. अब ईस्टर्न सीरिया में कि एक आधा स्क्वायर किलोमीटर के लिए भी वो लड़ रहा है। तो बात समझ में आ रही है कि जब वो अपने चरम सीमा पर था तो उसने इराक सीरिया बॉर्डर पर एकदम कब्जा कर रखा था, जो कि ग्रेट ब्रिटेन से भी ज़्यादा था, और अब वो एक हाफ स्क्वायर किलोमीटर के लिए भी लड़ रहा है। तो ये इस्लामिक स्टेट की मजबूरी के बारे में बात कही जा रही है। क्लियर है? आगे देखते हैं। द सीरियन डेमोक्रेटिक फोर्सेस, अब यहाँ एक कॉमा लगा हुआ है। The Kurdish led rebel group assisted by the US, और फिर यहाँ पर एक कॉमा लगा हुआ है। अब इसका क्या मतलब है, देखिए, द सीरियन डेमोक्रेटिक फोर्सेस यानी कि एक फोर्स है जिसका नाम है सीरियन डेमोक्रेटिक फोर्सेस यानी कि एस डी एफ। फिर कॉमा है, ये कौन है ये फोर्सेस, ये है कुर्दिश लेड रिबेल। इस कॉमा का मतलब अपोजिशन है, वो इसके बारे में एक इंफॉर्मेशन दे रहा है कि ये कौन है। तो ये क्या है, कुर्दिश लेड, कुर्दिश के द्वारा नेतृत्व किया गया। ये लेड देख रहे हैं, लीड से बना लेड, इसे बोलते हैं पास्ट पार्टिसिपल। तो लेड रिबेल ग्रुप, रिबेल मतलब विद्रोही, तो एक विद्रोही ग्रुप है जिसको लीड कौन कर रहा है, Kurdish, and assisted by US, और उसको असिस्ट कौन कर रहा है, उसकी हेल्प कौन कर रहा है, यूएस हेल्प कर रहा है। किसकी, सीरियन डेमोक्रेटिक फोर्सेस की। तो ये जो है has effectively laid siege to Baghouz, देख रहे हैं हैज, ये प्रेजेंट परफेक्ट है, हैज, यहाँ पर बीच में एक एडवर्ब डाल देते हैं, कंफ्यूज कर देते हैं। तो हैज इफेक्टिवली यानी कि प्रभावी ढंग से, प्रभावशाली ढंग से लेड सीज टू बघौज, तो इस टीम ने, इस सीरियन डेमोक्रेटिक फोर्स ने क्या कर दिया है, बघौज नाम का एक जगह है, उसमें जो बघौज जो हिस्सा होगा उसको सीज कर दिया है, लेड सीज टू, उसको घेर लिया है, मतलब पूरी अपनी फोर्स वहां बैठा दी होगी, उसको घेर लिया है। ये समझ में आ रहा है। द, अब यहाँ पर कॉमा है कि बघौज क्या है, तो द ईस्टर्न सीरियन विलेज, ये एक विलेज है ईस्टर्न सीरियल का, ये सॉरी सीरिया का, तो सीरिया का एक ईस्टर्न विलेज है ये, वेयर जहां about 500 IS jihadists along with 4000 women and children are caught. तो यहाँ देख रहे हैं आर कॉट, ये आपका प्रेजेंट जो इंडेफिनिट है, प्रेजेंट इंडेफिनिट का पैसिव है ये। तो जहां पर 500 ये जो जिहादी हैं ये, साथ ही साथ 4000 जो वुमेन हैं वो, और जो बच्चे वो भी पकड़े जाते हैं, वो एक गांव है जहां पर इतना सब कुछ हुआ। कई बार ये प्रेजेंट में दिखा देते हैं, प्रेजेंट इंडेफिनिट में दिखा देते हैं उसके एक्टिव या पैसिव में। कहने का मतलब है कि 500 जिहादी पकड़े गए वहां पर, 4000 उसमें औरतें भी पकड़ी गई इनके अलावा, और कुछ बच्चे भी वहां पर पकड़े गए। कहाँ पे पकड़े गए? इस गांव में, बघौज नाम की जो जगह है जो कि ईस्टर्न सीरिया के अंदर है। क्लियर है? आगे देखते हैं। When the IS lost bigger cities such as Raqqa and Deir ez-Zor in eastern Syria. अब देखिए, ये जो इस्लामिक स्टेट है इसके बारे में बात कही जा रही कि व्हेन, व्हेन मतलब जब इस्लामिक स्टेट ने खो दिया बड़े-बड़े शहरों को, बिगर सिटीज मतलब इसका हक रहा होगा, कब्जा रहा होगा, तो उससे इसका कब्जा खत्म हो गया। जैसे कि रक्का करके है एंड डियर इजोर करके जगह है ईस्टर्न सीरिया में, इससे जब हक खो दिया, मिलिटेंट्स, कॉमा लगा हुआ, मिलिटेंट्स मूव्ड टू बगौस, तो इसके बाद यहाँ से जब उनका अधिकार खत्म हो गया तो उनके जो मिलिटेंट्स थे, जो उग्रवादी, जो लड़ाका, जो भी उनके मिलिटेंट्स लड़ने वाले जो लोग थे, मूव्ड, वो मूव हो गए कहाँ पर, बगौस में मूव हो गए। And the deserts in south, और साउथ में जो डेजर्ट्स हैं, जो, जो रेगिस्तान इलाका है, वहाँ पर वो लोग चले गए। क्लियर है? After the S D F, S D F कौन है? Syrian Democratic Forces, move to Baghouz, और एस डी एफ के बगौज में मूव होने के बाद, अब जी ये जो फोर्स है ये भी बगौज चली गई। Several civilians fled the village, तो बहुत सारे, सेवरल मतलब बहुत सारे जो सिविलियंस थे वहाँ के जो रहने वाले थे, फ्लेड, पास्ट इंडेफिनिट है ये, फ्लेड, फ्ली से बना फ्लेड, फ्लेड का मतलब, फ्ली का मतलब होता है भाग जाना, तो फ्लेड मतलब भाग गए, छोड़कर चले गए, द विलेज गांव को छोड़कर चले गए। The Syrian Observatory for Human Rights estimates, देखो प्रेजेंट इंडेफिनिट का इस्तेमाल किया है कि जो सीरियन ऑब्जर्वेटरी है, यानी कि ह्यूमन राइट्स वगैरह के लिए ऑब्जर्व करने के लिए कोई संस्था होगी, तो ये जो सीरियन ऑब्जर्वेटरी है इन्होंने एक एस्टीमेट किया, एक अंदाज़ा लगाया, तो यहाँ प्रेजेंट इंडेफिनिट दिखा दिया कि ऐसा अंदाज़ा वो लगाते हैं दैट नियरली 59,000, नियरली का मतलब करीब करीब 59,000 people have left IS held territory since December, कि दिसंबर से लेकर अब तक 59,000 पीपल ने उस क्षेत्र को छोड़ दिया है, हैव लेफ्ट छोड़ दिया है आईएस हेल्ड टेरिटरी, जिस पर आईएस का कब्जा था उस क्षेत्र को छोड़ दिया है। ये प्रेजेंट परफेक्ट है। And at least, at least 4,000 jihadist have surrendered since February, और फरवरी से 4,000 जो जिहादी है इन्होंने सरेंडर कर दिया है। Okay, both President Donald Trump and the SDF commander से, कह रहा है कि दोनों के दोनों, कौन दोनों, जो प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप है और जो ये एसडीएफ है, जो सीरियन डेमोक्रेटिक जो फोर्स है, इनकी जो कमांडर्स है वो कहते हैं victory against the IS is imminent, कि आईएस के खिलाफ जो विजय है, जो विक्ट्री है, वो बिल्कुल एकदम पक्का है, इमिनेंट है। इमिनेंट का मतलब कि एकदम बस होने ही वाला है, बस नज़दीक है। इमिनेंट का मतलब होता है कि एकदम पास है, नज़दीक है, सर पर है, बस खड़ा ही है, हो जाएगा।
Victory in Baghouz will also mean the IS territorial caliphate is shattered. अब कह रहे हैं कि अगर विक्ट्री इन बघौज, विक्ट्री जो बघौज में जो विजय हुई है, जो बघौज को इन्होंने आज़ाद कर लिया उनसे, ये जो विजय है will also mean, इसका ये भी एक मतलब होगा, the IS territorial caliphate is shattered, कि जो आईएस का जो एक टेरिटोरियल जो उसका क्षेत्र है, उसके जो कैलिफेट है, कैलिफेट का मतलब कि उसमें जो क्या बोलो हिंदी में, जो शासन जो है, जो खलीफा, जो वहाँ के जो खलीफा हैं वो भी शैटर्ड हो जाएगा। इसका ये मतलब है कि उसको जो संचालित जो करते हैं वहाँ के जो शासक है, इसको खलीफा कहा जाता है, जो कैलिफेट है, तो वो भी शैटर्ड हो जाएगा, इसका ये मतलब होगा। Since the battle for Kobane in 2015, देखिए जब सिंस का मतलब है कि जब से जो बैटल ऑफ कोबेन हुआ 2015 में, विच मार्क्ड, अब यहाँ विच एक रिलेटिव प्रोनाउन है, वो इसके बारे में बता रहा है कि जो बैटल हुआ था इसके बारे में बता रहा है। तो यहाँ विच से जो सेंटेंस चालू है ये आपका एडजेक्टिव क्लॉज है और ये मतलब तारीख वो एक इन्फॉर्मेशन देता है, एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन बताता है। तो फिर से देखते हैं कि since the battle of Kobane in 2015, कि जब से कोबेन का जो बैटल हुआ था 2015 में, विच मार्क्ड, जिसने एक मार्क लगा दिया था, the beginning of the end of the IS, जिसने ये उस बैटल ने ये बात रख दी थी कि जो आईएस के अंत की जो है वो शुरुआत है जी, mark the beginning of the end of the IS, IS के अंत की शुरुआत को एकदम मार्क कर दिया था। ये हो गया कॉमा से, यहाँ भी कॉमा खत्म। इस बैटल के बारे में ये बता रहा था, ये था आपका एडजेक्टिव क्लॉज। अब यहाँ से देखिए, Syrian Kurdish rebels have been in the forefront of the war, और तब से इस 2015 के कोबेन जो फाइट हुआ था, बैटल हुआ था, तब से जो है सीरियन कुर्दिश जो हैं, जो उनके जो रिबेल हैं, जो, जो विद्रोही हैं, have been in the forefront, वो सामने रहे हैं, फोरफ्रंट पर रहे हैं। फोरफ्रंट का मतलब है सबसे एकदम आगे रहे हैं ऑफ द वार, यानी कि युद्ध के सबसे आगे रहे हैं। Naturally the S D F would claim, और ये स्वाभाविक रूप से जो एस डी एफ है, एस डी एफ मतलब जो सीरियन डेमोक्रेटिक जो फोर्स है, वुड क्लेम, वो तो क्लेम करेगा, दावा करेगा the final victory against the I S, वो इस्लामिक स्टेट के खिलाफ जो फाइनल विक्ट्री है उसका 100% वो दावा करेगा। However the liberation of Baghouz, यानी कि जो बघौज की जो आज़ादी है, लिबरेशन मतलब जो आज़ादी है, और the destruction of the territorial caliphate, और वो जो खलीफा है उनका जो डिस्ट्रक्शन, उनकी जो बर्बादी है, डज नॉट नेसेसरली मीन, वो बिल्कुल ये मतलब नहीं है उसका, नेसेसरली आवश्यक रूप से ये उसका मतलब नहीं है कि आपने इसको आज़ाद कर लिया और इसको बर्बाद कर दिया, उसका ये मतलब नहीं है that the I S has been defeated. ये हैज़ बीन आपका प्रेजेंट परफेक्ट का पैसिव है, तो ये मतलब नहीं है कि आई एस को अब मतलब डिफीट कर दिया गया है, उसे हरा दिया गया है।
It is basically an insurgent jihadist group. ये मुख्य रूप से अगर देखें तो एक जिहादी ग्रुप है जो कि इंसर्जेंट है, जो विद्रोही जिहादी ग्रुप है ये। It has established cells, इसने स्थापित कर रखे अपने cells specially in Syria and Iraq. Syria और इराक में इसने अपने सेल्स बना रखे हैं, स्थापित कर रखे हैं। Which have continued, अब देख रहे हैं विच रिलेटिव प्रोनाउन, और ये विच किसको बता रहा है, उस सेल्स को बता रहा है, उस सेल्स जो इसने स्थापित किए हैं उसके बारे में कह रहा है कि अपने सेल्स बना लिए हैं। और which have continued, जिसने शुरू कर दिया है to carry out terror attacks, जिसने ये टेरर अटैक, ये जो आतंकवादी जो हमले होते हैं उसको कैरी आउट यानी कि उसको अंजाम देना शुरू भी कर दिया है। Even as I S territories kept shrinking, भले ही बेशक ही जो I S territories है वो श्रिंक होता रहे, कम होता रहे, उसके बावजूद इन लोगों ने अपना काम तो शुरू कर ही दिया है। The group has a presence in Syria vast deserts. अब ये जो ग्रुप है इनकी जो उपस्थिति है, ये कहाँ कहाँ उपलब्ध है, कहाँ कहाँ ये मौजूद है, इनकी जो प्रेजेंस है वो है इन सीरियाज वास्ट डेजर्ट। सीरिया का जो बहुत बड़ा जो रेगिस्तान है उसमें ये लोग मौजूद हैं। कॉमा, यहाँ कॉमा लिखा है, ये यानी कि अपोजिशन है, इस, इसके बारे में बताएगा कि ये जो इस डेजर्ट में मौजूद है वो क्या है, वो, वो है एक टैक्टिक, वो इनकी एक रणनीति है, एक चाल है, टैक्टिक है। इट्स प्रीडेसेसर, तो ये ऐसी चाल है जो इसके जो पूर्वज थे, प्रीडेसेसर का मतलब कि इससे पहले, इस ग्रुप से पहले जो ग्रुप रहा होगा, जो पुराने जो लोग रहे होंगे, प्रीडेसेसर जो रहे होंगे, उस पर फिर कॉमा है, अपोजिशन कौन थे वो लोग, अलकायदा थे जो कि इराक में थे। सक्सेसफुली यूज्ड, उन्होंने एकदम सक्सेसफुली इसका इस्तेमाल किया। When it was in decline, जब ये अपने डिक्लाइन पर था, अपने पतन पर था, ड्यूरिंग 2006 2011, 2006 से 2011 के बीच इन्होंने इस कहाँ ये जो डेजर्ट है उसका इस्तेमाल किया, जो वास्ट डेजर्ट है इसका इस्तेमाल किया, और अब ये वाली ग्रुप भी है जो वास्ट डेजर्ट में है। तो वो बात बताई जा रही है कि जो इनका एक टेक्निक है, ये डेजर्ट के अंदर चले जाना, इस, इस तरह के रेगिस्तान में चले जाना, ये टैक्टिक, इसका इन टैक्टिक है, एक रणनीति है जो कि इनके पूर्वज जो कि अलकायदा वगैरह थे किया करते थे। क्लियर है? आफ्टर इट्स लीडर, और कब किया था इन्होंने? After its leader Abu Musab al Zarqawi was killed, जब ये जो बंदा इनका लीडर है वो मारा गया था बाय द यूएस, यूएस के द्वारा। तो 2006 से 11 तक के बीच में ये लोग भी डेजर्ट में थे। When the Syrian civil war broke, यानी कि जब सीरिया में एक सिविल वार जब चालू हो गया, द रेमिनेंट्स, रेमिनेंट्स मतलब जो बचे हुए होते हैं, the remnants of A Q I, यानी कि जो अलकायदा के, जो अलकायदा इन इराक जो है, इनके जो बचे हुए जो लोग थे, जो टुकड़े थे, फाउंड एन अपॉर्चुनिटी, इन्हें एक मौका मिला फॉर रिवाइवल, अपने आप को रिवाइव करने का, मजबूत करने का, एंड रीब्रांडेड देमसेल्फ, खुद को, खुद को इन्होंने दोबारा से ब्रांड कर लिया, रीब्रांड कर लिया, फिर उसी पोजीशन में आ गए एज द जबहत अल नुसरा, किसके रूप में? जबहत अल नुसरा के रूप में, फिर कॉमा है अलकायदाज ब्रांच इन सीरिया, जो कि एक अलकायदा का ही ब्रांच है सीरिया में। The I S was born, I S तब पैदा हुआ व्हेन अल नुसरा स्प्लिट, जब अल नुसरा के टुकड़े हो गए तो उससे I S का जन्म हुआ। The US, the Kurdish rebels, अब यहाँ कॉमा कॉमा है कि US, Kurdish rebels, the Syrian government and the other stakeholders, यानी कि इतने सारे जो लोग हैं, यूएस है, कुर्दिश के जो विद्रोही है, सीरियन जो गवर्नमेंट खुद है, या और भी जो स्टेक होल्डर्स होंगे जो उसमें शामिल होंगे इन द रीजन, उस क्षेत्र में, शुड बी माइंडफुल, उन्हें एकदम सतर्क रहना चाहिए, माइंडफुल रहना चाहिए, एकदम होशियार रहना चाहिए, किस चीज़ से? Of the geopolitic and sectarian minefields that groups such as the IS could exploit for their re-emergence. अब कह रहे हैं कि उन्हें सतर्क रहना चाहिए कि जो जियो पॉलिटिक्स है, जो भूमि वगैरह से रिलेटेड जो है जियो पॉलिटिक्स, एंड जो सेक्टेरियन जो सांप्रदायिक है, जो माइनफील्ड जो खादान है, जो माइन से रिलेटेड जो फील्ड होता है उसे माइन फील्ड कहते हैं, जो खादान से रिलेटेड होता है। So that group, that groups, जैसे कि आईएस जो ग्रुप है, कुड एक्सप्लॉइट, उसका शोषण कर सकते हैं फॉर their री इमरजेंस, अपने इमरजेंस के लिए, मतलब फिर से उभरने के लिए, फिर से अपने उस पावर में आने के लिए उसका वो गलत इस्तेमाल कर सकते हैं, उसे एक्सप्लॉइट कर सकते हैं। Mister Trump has already announced, Mister Trump ने पहले ही अनाउंस कर दिया है, घोषणा कर दी है, प्रेजेंट परफेक्ट है ये, the withdrawal of the US troops from Syria, कि भाई सीरिया से यूएस की जो जितनी भी, जितने भी सेना है वो वहाँ से विड्रॉ हो जाएँगे, उसका घोषणा कर दिया है। द टर्किश गवर्नमेंट, जो टर्की के जो गवर्नमेंट, अच्छा, the Turkish government of president Recep Tayyip Erdogan, तो ये जो प्रेसिडेंट है रिकैप टाइप एर्डोगन, बड़ा मुश्किल प्रोनाउंस करना, तो इनकी जो शर-, सरकार है इज़ वेरी, वो वेरी है मतलब वो होशियार है, जागरूक है, of the rapid rise of the Syrian Kurds, ये जो सीरियन कर्ड्स जो एकदम रैपिडली जो ये उभर रहे हैं सीरियन कर्ड्स, इनसे वो बिल्कुल जागरूक है, होशियार है। अब कौन है ये सीरियन कर्ड्स, उसके बारे में बताया जा रहा है कि हु आर ऑर्गेनाइजेशनली, जो ऑर्गेनाइजेशन के रूप में एंड आइडियोलॉजिकली, अपने विचारधारा के रूप में अलाइंड विद कर-, कर्डिश रिबेल्स, वो जुड़े हुए हैं कर्डिश के विद्रोहियों से on the Turkish side, Turkish के साइड पर।
द सीरियन रिजिम, जो सीरिया का जो रिजिम है, जो क्षेत्र है, जो सॉरी रिजिम का मतलब जो शासन है, जो सीरियन जो शासन है, ऑन इट्स पार्ट, अपने हिस्से पे, अपने पार्ट से, अपनी तरफ से, हैज़ वाउड टू रीएस्टेब्लिश, उसने अपनी तरफ से प्रतिज्ञा ली है, वाउ मतलब प्रतिज्ञा ली है, क्या करने का, टू रीएस्टेब्लिश, दोबारा से इस्टेब्लिश करने का, इट्स अथॉरिटी, अपने अथॉरिटी को, over the Kurdish autonomous region, किसके ऊपर, जो कर्डिश का जो एक ऑटोनोमस, उसने जो कर्दिश, कर्डिश लोगों ने जो एक अपने क्षेत्र पे कब्जा किया हुआ है, उस पर ये अथॉरिटी मतलब रीस्टैब्लिश करेंगे अपने अथॉरिटी को in the north east, north east में। If Turkey and Syria, Turkey और सीरिया जो है अटैक कर्डिश रिबेल्स, अगर वो कर्डिश के विद्रोहियों पर अटैक कर दे, who were vital in the battle against the IS, जो कि बहुत महत्व इंपॉर्टेंट थे in the battle against the US, मतलब I S, I S के खिलाफ जो युद्ध हुआ था उसमें बड़े इंपॉर्टेंट थे, that would throw north eastern Syria, तो ये क्या करेगा, ये थ्रो कर देगा नॉर्थ ईस्टर्न सीरिया को इनटू केओस अगेन। इसका मतलब ये है कि अगर ऐसा हो गया, अगर ये अटैक कर दे, तो ये जो नॉर्थ ईस्टर्न जो सीरिया है इसके अंदर अशांति हो जाएगी, केओस हो जाएगा, हो हल्ला पैदा हो जाएगा, सब अस्त व्यस्त हो जाएगा। Which would suit the jihadis, जो जिहादी को सूट करेगा। टू अवॉइड दिस, अगर इसको ख़त्म करना है, there must be an orderly, orderly US withdrawal and a political solution to the Syrian civil war. तो भैया क्या होना चाहिए, there must be an orderly US withdrawal, एकदम ऑर्डर से, एकदम ऑर्डर का मतलब है कि स्टेप बाय स्टेप जो है यूएस का विड्रोवल होना चाहिए एंड पॉलिटिकल सोल्यूशन होना चाहिए to the Syrian civil war का। जो सीरिया में जो सिविल वार जो है इसका भी कोई सोल्यूशन मिलना चाहिए, नहीं तो सब कुछ अस्त व्यस्त हो जाएगा और जो जिहादी है उनको तो ये अच्छा ही लगेगा कि हो जाए, ये, ये बात कही गई है। सो गाइज आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then take care, keep practicing and have fun. Thank you guys.